दोस्तों, घोड़ों को नाल पहनाना कितना मुश्किल काम होता है और घोड़ों को नाल क्यों पहनाई जाती है और घोड़ों की नाल को घर के बाहर लगाना शुभ क्यों माना जाता है, चलिए जानते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझिए, घोड़ों के पैर का जो सबसे निचला हिस्सा होता है जिसे खुर कहते हैं, जो कि घोड़े के नाखून होते हैं। अब नाखून में चोट लगने पर दर्द तो होता ही है और घोड़े शुरुआत से ही उबड़ खाबड़ रास्तों से दूरियां तय करने के काम में आते हैं और उबड़ खाबड़ रास्तों में घोड़े को चोट न लगे, इसी कारण घोड़े के पैर में धातु की एक नाल लगाई जाती है। क्योंकि अब ये नाखून है और नाखून तो बढ़ते हैं और बढ़ते हुए नाखून को काटा जाता है और इसी वजह से नाल को निकालकर दोबारा पहनाना पड़ता है। और जैसे हमें नाखून काटने पर दर्द नहीं होता, ऐसे ही घोड़ों को भी नाल पहनने पर दर्द नहीं होता, क्योंकि घोड़े नाल पहनने पर सुरक्षित हो जाते हैं। तो इसी से ये धारणा बनी कि घोड़े की नाल अगर घर पर लगा दी जाए तो घर भी सुरक्षित रहेगा। क्या घोड़े की नाल घर पर लगाने से घर में सुख शांति बनी रहती है? आपको क्या लगता है? कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब कर लें।